नमस्कार आप देख रहे हैं खरियानो न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आये रूप करते हैं इस वक्त पीबड़ी कबर कियो कॉंग्रेस ने अंबाला शहर में बड़े नेताओं को उतार कर माहौल बनाना शुरू कर दिया है अंबाला शहर से कॉंग्रेस के उमीदवार पुर्व मंत्री निर्मल सिंग के समर्थन में पंजाब से बनिया समाज के बड़े नेता पुर्व मंत्री विजय इंदर सिंगला पहुचे और बनिया समाज से बातचीत की इस दोरान बनिया समाज ने अंबाला शहर में उनके साथ दस साल हुई कार गुजारियों को बताया जिससे पंजाब से आए बनिया समाज के नेता विजय इंदर सिंगला काफी आहत हुए उन्होंने कहा कि यहां विधायक असीन गोयल को बनिया समाज ने दो बार मोका दिया लेकिन उन्होंने अपने समाज में ही भै का माहोल बनाया यहे ठीक नहीं है वे बनिया समाज के साथ खड़े हैं और निर्मल सिंग को जितवा कर ही वापिस जाएंगे विजय इंदल सिंगला ने कहा कि निर्मल सिंग को जितवाने का काम करो मैं वनिया समाज के साथ खड़ा हूँ निर्मल सिंग भी वनिया समाज के साथ खड़े हैं आगे कोई दिक्कत व्यापारियों को नहीं आने दी जाएगी अम्बाला से हमारे एडिटर इंचीफ राजेंद्र भारदवाज की रिपोर्ट अम्बाला शहर की सीट से कॉंगर्स पार्टी की तरफ से चौदी निर्मल सिंची कॉंगर्स के परत्याशी हैं और जैसे आपने कहा कि पूरे परदेश के अंदर आज कॉंगर्स पार्टी के पक्ष के अंदर महौल है और यहाँ पर भी पहले दो बार समाज के हमारे समाज के एक साथ ही बजोमेवारी मिली और बहुत सारे भाईयों का यह कहना था आज की मीटिंग में कि उनको पिछले दस साल की वक्त में दर और भै के साथ अपना कामकाज करना पड़ा अपना कारोबार करना पड़ा या उनको सरकार की जो ताकत थी उसके साथ उनको दबना पड़ा तो यह बड़ी दुख की बात है कि जिस समाज ने हमारे समाज के साथी को दो बार इस शहर की सेवा का मौका दिया था आज उसी साथी के बारे में समाज के सभी लोगों की इस परकार की भावना या ज़्यादा तर लोगों की इस परकार की भावना तो इसलिए मैं आज ये बात जोर से कहना चाहता हूँ कि चुनाव आया, आज किसी को डरने के जरुद माने, खुल कर अपने दिल की जो भावना उसके साथ वोट की ताकत के माध्यम से सही फैसला करो, तांकि एक संदेश जा सके, कि अगर लोग जुमेवारी मिलने के बाद अपनी जुमेवारी को अच्छे से नहीं नभाएंगे, तो लोगों की वोट की ताकत से बात उल्टी भी होसे हैं, तो इसके लिए आज की मंडी की इस मीटिंग में, बहुत सारे लोगों ने इस बात का विश्वास दिलाया है, कि आ में वोट देंगे, और अपने पिछले 10 साल की जो उनके मन के अंदर दर्द है, उसके खिलाफ देंगे, उसके अंगेस देंगे, ताकि इस बात का संदेश बाहर जा सके, सभी लोगों के लिए जिन लोगों को लोग अपनी जुमारी देते हैं.